हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ व्रत के लिए एक और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरी sabudana ki puri की रेसिपी। इसको खाने के बाद आप कुट्टू की पूरी खुद ही भूल जाएंगे। sabudana ki puri बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा कप मीडियम साइज वाला साबूदाना लिया है। अब हम साबूदाने को पैन में डालेंगे और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। इसको भूनने से इसके अंदर जितनी भी नमी है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। जब हम इसको पीसेंगे तो इसका पाउडर बड़ी इजीली बन जाएगा। दोस्तों, बाजार में तीन साइज़ के साबूदाने आते हैं, एक छोटा आता है, एक मीडियम आता है और एक बड़े साइज़ का आता है। आप चाहें तो यहाँ पे छोटे साइज़ का भी साबूदाना ले सकते हैं, लेकिन बड़े साइज़ का नहीं लेना है क्योंकि वो सिर्फ नमकीन में यूज़ होता है। यहाँ पे दोस्तों मुझे साबूदाने को भूनते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। साबूदाना अच्छे से गर्म होकर रोस्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे और इसको अच्छे से ठंडा होने देंगे। दोस्तों मुझे साबूदाना को ठंडा होने के लिए रखे हुए पाँच से सात मिनट हो चुके थे। ठंडा यहाँ पे साबूदाना पूरी तरीके से हो चुका है। अब इसको हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसको पीस के बिल्कुल इसका बारीक पाउडर बना लेंगे, जिस तरीके से आटा होता है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने साबूदाने को पूरी तरीके से अच्छे से पीस लिया है और इसका बिल्कुल बारीक आटे की तरह पाउडर बना लिया है। ये देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पे बिल्कुल आटा चिकना हो चुका है। जिस तरीके से कॉर्नफ्लोर होता है उसी तरीके की चिकनाहट आपको महसूस होगी। दोस्तों यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू लिए हैं जिसका मैंने छिलका उतार लिया है। अब हम यहाँ पे कद्दूकस लेंगे और इसको अच्छे से घिस लेंगे। आलू को घिसने से क्या होगा कि इसके अंदर की सारी गांठें पूरी तरीके से निकल जाएगी, तो पूरी बनाते हुए ये बिल्कुल भी नहीं फटेगी। इसीलिए कोशिश करें कि आलू के अंदर बिल्कुल भी गांठें नहीं रहनी चाहिए। अब हम इन घिसे हुए आलू को एक बोल के अंदर डाल देंगे। अब इसके अंदर हमने जो साबूदाने का पाउडर बनाया था वो इसके अंदर डाल देंगे। अब इसके अंदर हम दो बड़े चम्मच भर के चावल का आटा डालेंगे, सामकी के चावल का आटा। इससे हमारी पूरी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। दोस्तों मैंने सामके के चावल को भी घर में पीस के उसका आटा बना लिया था। अब इसके अंदर हम स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे। अब इसके अंदर हम दो हरी मिर्च को बारीक बारीक काट के इसके अंदर डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इसके अंदर हम एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसको डो की तरह गूंथना शुरू करेंगे। दोस्तों अभी हम शुरुआत के अंदर इसके अंदर पानी नहीं डालेंगे क्योंकि आलू के अंदर भी अपना मॉइस्चर होता है। इस वजह से अभी हम इसको अच्छे से चेक कर लेंगे कि इसके अंदर कितने पानी की ज़रूरत है। उसके बाद ही अगर ज़रूरत पड़ी तो इसके अंदर पानी हम डालेंगे। दोस्तों अगर आप व्रत वाले कटलेट की भी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी। आप उस वीडियो को भी देखिए, आपको ब्रेकफास्ट में वो रेसिपी बहुत टेस्टी लगेगी।
ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं साबूदाने के आटे के साथ आलू को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करते हुए, मसलते हुए इसको मिक्स कर रही हूँ। इससे हमारा जो आलू के अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा और इसमें आपस में बाइंडिंग होना शुरू हो जाएगी। अभी हमारे को यहाँ पे थोड़ा सा आटे के अंदर मॉइस्चर कम लग रहा था और आटा भी सही से लग नहीं रहा था, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है। दोस्तों, यहाँ पे पानी को डालते हुए थोड़ा थोड़ा ही डालें, क्योंकि ये एकदम से ही गीला हो जाता है और फिर आटा बहुत ज़्यादा ढीला हो जाएगा। अब इसके अंदर हम एक चम्मच देसी घी डालेंगे और इसको फिर से अच्छे से मिक्स करते हुए इसका डो बना लेंगे। दोस्तों, हमारे को यहाँ पे डो बिल्कुल टाइट बनाना है ताकि पूरियाँ आराम से मिल सके। जिस तरीके से हम पूरियों का आटा लगाते हैं उसी तरीके का हमारे को यहाँ पे डो लगाना है। ये देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पे डो लगभग पूरी तरीके से लग चुका है। अब इसके ऊपर हम एक चम्मच देसी घी और डालेंगे ताकि इसके ऊपर का सरफेस बिल्कुल अच्छे से चिकना हो जाए और इसके ऊपर पपड़ियाँ बिल्कुल भी ना आए। ये लीजिए दोस्तों, हमारा यहाँ पे पूरी का आटा लग चुका है। अब इसको हम ढक देंगे और कम से कम एक घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होगा कि आटे के मॉइस्चर की वजह से साबूदाना थोड़ा सा नरम हो जाएगा और पूरियाँ भी बिल्कुल बढ़िया तरीके से क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगी। दोस्तों, यहाँ पे आटे को हमें रेस्ट करने के लिए रखे हुए एक घंटा हो चुका है। आटा बिल्कुल बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुका है और बिल्कुल बढ़िया तरीके से सेट हो चुका है। अब हम आटे की लोई बनाएंगे और इसको अच्छे से गोल कर लेंगे, जिस तरीके से हम पूरी की लोई बनाते हैं उसी तरीके से। अब हम एक पॉलीथीन लेंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी घी की चिकनाई लगा लेंगे। दोस्तों, आपको यहाँ पे मैं पॉलीथीन पे बना के इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि जो लोग बिल्कुल नए हैं इस तरीके की पूरी बनाने में, वो भी बिल्कुल आसानी से इस पूरी को बना सकते हैं। आटे की लोई पे घी की चिकनाई लगाने के बाद अब हम दूसरी पॉलीथीन को इसके ऊपर रख देंगे और बेलन से इसको बेल लेंगे। दोस्तों, आप इसके ऊपर पूरी बिल्कुल आसानी से बेल पाएंगे। जो पहली बार भी पूरी बना रहे हैं उनको भी इसको बनाने में एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे पूरी बिल्कुल बढ़िया तरीके से बेल चुकी है और ये पॉलीथीन के ऊपर कितनी इजीली उतर भी चुकी है। अब इसको हम गरम तेल की कढ़ाई के अंदर छोड़ देंगे। दोस्तों, पूरी को कढ़ाई में डालने के बाद इसको एक से दो मिनट तक हमारे को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है, क्योंकि ये sabudana ki puri है तो इसका आटा थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, इसलिए इसको थोड़ा सा सेट होने देंगे। उसके बाद ही हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा तेल डालते जाएंगे। उसके बाद ये पूरी अपने आप ही फूलती जाएगी। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारी पूरी बिल्कुल ईजिली अपने आप ही फूल रही है। इसके लिए आपको कुछ भी एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, sabudana ki puri और कुट्टू की पूरी पकने में थोड़ा सा टाइम लेती है, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा अच्छे से पकने देंगे और उसके बाद ही इसको बीच-बीच में पलटते रहेंगे। जब दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होकर गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, उसी के बाद हम इसको कढ़ाई में से निकालेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे पूरी सिकते हुए गोल्डन ब्राउन दोनों तरफ से अच्छे से हो चुकी है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो चुकी है। अब इसको हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, कितनी बढ़िया पूरी बनके निकली है।
दोस्तों, अगर आप व्रत की इजी और टेस्टी इसी तरीके की रेसिपीज़ और देखना चाहते हैं तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उनके भी लिंक देख सकते हैं। आइए दोस्तों, अब मैं आपको एक पूड़ी बीच में से खोल के दिखाती हूँ कि इसके ऊपर की स्किन कितनी ज़्यादा कुरकुरी बनी है और ये अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है कि इसको किसी भी उम्र के लोग बड़ी इजीली खा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे इस पूरी की पपड़ी कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। इसको बनाने में मुझे अभी दस मिनट हो चुके हैं, उसके बाद भी हमारे यहाँ पे पूरी बिल्कुल बढ़िया तरीके से क्रिस्पी है। दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसी तरीके की और नई वीडियोज़ को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा।